मुझे लगता है कि आप सभी लोग जानते होंगे कि हमारे किसान एक बहुत लंबे समय से आंदोलन कर रहे हैं और आपने ये भी देखा होगा कि उनके साथ किस तरह का व्यवहार किया गया। उन्हें आतंकवादी कहा गया, उन्हें नक्सलवादी कहा गया, उन्हें कहा गया कि पाकिस्तान और चाइना से फंडिंग हो रही है तभी आंदोलन चल रहा है। लेकिन बड़ी दिलचस्प बात यह है कि अभी तक आप सोचिए कि इस आंदोलन से किसी तरह की हिंसा नहीं हुई है। आप समझ सकते हैं किसान कितना एक तरह से संयम बनाए रखे हुए हैं। अभी ये आर्टिकल मुझे लगा कि आप लोगों को बताना चाहिए, जनसत्ता में छपा हुआ है आज ही, और इतनी अच्छी बातें कही गई, कुछ आप समझ सकते हैं कि सोचने वाली है कि हम दूसरे से इंसानियत हो, फिर चाहे मानवता हो या फिर भरोसा, इस तरह की वफादारी की बात तभी कर सकते हैं जब हमारे अंदर ये सब मौजूद हों। आप सभी जानते हैं कि जो मनोहर लाल खट्टर साहब हैं, कहाँ के नेता? हरियाणा के। इन्होंने कहा है कि मानवीय, मानवीयता के आधार पर किसान अपना आंदोलन खत्म कर दें, जो आंदोलन एक तरह से शांतिप्रिय चल रहा है। और आप सभी लोग भली भांति जानते भी होंगे कि अगर ये आंदोलन खत्म हो गया इस बार, तो इस तरह का आंदोलन कभी खड़ा नहीं हो पाएगा। और किसान भी मुझे लगता है कि इस बात को बेहतर तरीके से जान चुके हैं, तभी वो डटे हुए हैं। तो इसमें क्या कहा गया है उसे आप लोग देख लीजिए, ठीक है। कोरोना की दूसरी लहर के खौफनाक मंजर के समय मानवीयता के आधार पर kisan andolan खत्म करने की मांग, मांग किसानों से लेकर पूरे समाज की हिफाजत के लिए जायज है। और मनोहर लाल खट्टर की अगुवाई वाली हरियाणा सरकार ने किसानों से अपील की है कि वे मानवीय, मानवीयता के आधार पर kisan andolan खत्म कर दें। और मुश्किल यह है कि मानवीयता के आधार पर यह मांग वह सरकार कर रही है जिसने किसानों के लोकतांत्रिक प्रदर्शन को खत्म करने के लिए कई अमानवीय तरीके अपनाए हैं। आपने देखा है कई एक तरह से साजिशें भी रची गई हैं। फिर चाहे आप लोग 26 जनवरी की घटना ले लीजिए, उसके बाद आप देखेंगे प्रदर्शनकारी किसानों का आटा से लेकर डाटा तक छीनने की कोशिश की गई है। आप लोगों ने यह भी सुना होगा कि अगर किसी ने इनकी मदद की है तो उसके यहाँ पुलिस गई हुई है, और पुलिस ने आटा भी जिसने दिया है तो आप जानते हैं कि उसके यहाँ भी पुलिस गई है कि क्यों मदद की जा रही है। दूसरी तरफ आपने देखा होगा कि डाटा भी यहाँ कई बार बंद कर दिया गया था।
ये भी आप लोगों ने काफ़ी न्यूज़ सुनी होगी। उसके बाद आप देखेंगे कोरोना आज सबसे बड़ा संकट है, तो किसानों के बीच भी भरोसे का संकट है। किसी सरकार को अपना इकबाल इतना तो बुलंद रखना चाहिए कि जब वह आदमियत से की बात करे तो उसका अर्थ खोजना ही व्यर्थ ना लगने लगे। पक्ष और विपक्ष के बीच नैतिकता और मानवीयता पर वह ऑक्सीजन है और जिसके सहारे लोकतंत्र सांस लेता है और नैतिकता की दूरी टूट, टूटी डोर पर बेबाक बोलते हैं। और आप सभी जानते हैं कि एक बहुत बड़ी डेथ भी हो चुकी है किसानों की यहाँ आंदोलन करते हुए, आप समझ रहे हैं। फिर भी आप सोचिए कि कोई इसका समाधान नहीं निकला, ये सोचने वाली बात है, समझ रहे हैं। और ये है हाल लोकतंत्र का। इसीलिए आप देखते होंगे कि जब भी इस तरह के डेमो आपके लोकतंत्र सूचकांक निकले या स्वतंत्रता सूचकांक निकले, तभी हमारी रैंकिंग नीचे रहती है, क्योंकि दुनिया देख रही है। और जो संस्था इस, इस तरह के जो रैंकिंग देती है, इंडेक्स बनाती है, वो सभी इन बातों का ध्यान भी रखती है, ठीक है। आगे क्या कहते हैं, मुकेश भारद्वाज ने लिखा है, ये तो आप लोगों ने काफ़ी सुना होगा गाना भी, मेरी जबान के मौसम बदलते रहते हैं, मैं आदमी हूँ, मेरा एतबार मत करना। ये मुझे लगता है कि इन्होंने नेता के लिए किया कहा हुआ है, ठीक है। देश में आप देखेंगे कोरोना की दूसरी लहर के भयावह मंजर के बीच हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर तीन नए कृषि कानूनों को लेकर दिल्ली की सीमाओं और अन्य जगहों पर आंदोलन कर रहे किसानों को से अपना विरोध वापस लेने की अपील कर चुके हैं। मुख्यमंत्री अपनी अपील की बुनियाद बनाते मानवता को है और उनका कहना है कि कोरोना के इस दौर में मानवता के आधार पर किसानों को अपना आंदोलन वापस ले लेना चाहिए। और आप समझिए कि आप समझिए कि आपने जो तीन कानून बनाए हुए हैं, मैं कहता हूँ उसमें हजार फायदे हैं किसानों के, लेकिन अगर हम किसी किसान को इस तरह के फायदे नहीं समझा पा रहे हैं तो मुझे लगता है कि इन कानून को वापस लेना बेहतर है। और अगर लगता है कि कोरोना फैल रहा है तो मुझे लगता है कि इस समय वापस लेना ही बेहतर है। आगे करते रहिए आप लोग, आप भी तो ऑप्शन, आपके पास भी तो ऑप्शन है। अगर आप इस तरह की सोच रखते हैं, आपको लगता है कि लोगों के बारे में आप सोचते हैं, तो आप भी तो अपनी तरफ से दो कदम आगे बढ़ सकते हैं या दो कदम पीछे हट सकते हैं। लेकिन आपने देखा है क्या स्थिति बनी हुई है। आपने कृषि मंत्री का बयान भी सुना होगा, वो सीधी सी बात कह देते हैं कि कुछ भी आप लोग कितनी भी भीड़ इकट्ठी कर लीजिए, एक का-, कृषि कानून वापस नहीं होंगे। यानी कि आप समझ सकते हैं कि आपकी भावनाओं की कोई कदर नहीं है, यानी कि जनता कितनी भी, जनता से उन्हें कोई मतलब नहीं है, उनके पास बहुमत आ गया तो वो कुछ भी कर सकते हैं। इसके बाद आगे इन्होंने कहा है कि वह आज, आज वह राज्य सरकार मानवता की बात कर रही है, जिसने kisan andolan को शुरू से ही अमानवीय नजर से देखा है और क्या नहीं किया गया है।
किसानों के साथ, आप बेहतर तरीके से जानते हैं। और आप समझिए कि मनोहर लाल खट्टर की नाक में दम किए हुए किसान, आपने देखा इनके विधायकों को घर से नहीं निकलने दिया जा रहा है। और आप देखेंगे कि सबसे पहले तो उस कौम की को खालिस्तानी कहकर आतंकवादी साबित करने की कोशिश की जिसने इस देश की जंग आज़ादी के साथ और उसके बाद सबसे ज़्यादा पीड़ा सही है। ये भी आप लोगों ने देखा होगा कि पहले खालिस्तानी कहा गया, फिर आतंकवादी कहा गया सिख समुदाय को, ठीक है। और 26 की घटना के बाद तो आपने देखा किस तरह से उछाले गए। वो तो अच्छा हुआ कि आप समझिए कि राकेश टिकैत के आंसुओं ने सब कुछ धो दिया, धुल दिया एक तरह से, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे सबसे ज्यादा पीड़ा सही और पंजाब की वो कौम जिसने जलियांवाला बाग में जनरल डायर की गोलियां खाई तो भारत विभाजन में अपनी जमीन से लेकर आसमान तक गवा दिया। और आप लोग अभी भी जानते होंगे कि सबसे अगर मददगार कोई है तो सिख समुदाय सबसे ज्यादा मदद करता है लोगों की, ठीक है। और आप देखेंगे पंजाब के हर घर में अपने पुरखों की दर्द भरी दास्तान की संदूकची है जो आज भी अगली पीढ़ी को सौंपी जाती है। इस कौम की साख पर आतंकवाद का दाग लगाने के बाद अपने लोकतांत्रिक ढांचे की हर मर्यादा को राष्ट्रीय राजमार्ग पर गड्ढे खोदकर उसने उसमें दफन कर दिया है। और आपने देखा है कि जब किसान दिल्ली की ओर बढ़ रहे थे तब उनके रास्तों में गड्ढे खोदे गए, उन्हें किस किस तरह से रोका गया, वाटर कैनन भी चलवाई गई, आपने देखी होगी, आंसू के लिए गोले भी छुड़वाए गए। आप समझिए कोई कमी नहीं रहने दी एक तरह से। आप इंदिरा के इंदिरा गांधी के समय को आप लोग काला समय कहते हैं, लेकिन किसानों के लिए मुझे लगता है कि इस समय का काला समय कह सकते हैं आप लोग इतिहास का, ठीक है। और आप समझ सकते हैं कि नेताओं की हम शायद गुलामी ना करें तो हमारा हमारी कोई कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर सोचे किसानों का साथ ना दें तो मुझे लगता है कि फर्क पड़ेगा, क्योंकि हम अन्न खाते हैं, उसी पर जिंदा रहते हैं, ठीक है। आंदोलनकारी किसानों से उनकी हर हर बुनियादी जरूरत, रोटी के लिए के लिए आटा से लेकर इंटरनेट का डाटा तक छीनने के लिए पूरी जी पूरी ऊर्जा लगा दी। और आपने देखा है किस तरह से कीलें ठोकी गई उनके रास्ते में, क्या नहीं किया गया, मैं इतना पूछ रहा हूँ, क्या किया गया ये तो दुनिया जानती है, लेकिन क्या नहीं किया गया वो भी आप लोग जानते हैं। देखिए इसमें किसी की बुराई नहीं की जा रही है, मुकेश भारद्वाज जो भी लेखक हैं वो आपको बता रहे हैं, एक एक तरह से आप कहिए कि इतिहास रहता है ना जो दोहराता है अपने आप को, उसी पूरी घटनाओं को वो बता रहे हैं। लेकिन इस कौम का जज्बा है कि वह इस तरह डटा रहा कि भाजपा यह मानकर चली चल रही है कि अगले अगले चुनाव में हरियाणा चुनाव में हरियाणा दस और पंजाब की तेरह सीटें अब उनके किसी काम की नहीं रहा है। और भाजपा के संघीय ढांचे को क्या इसी तरह बचाया जाएगा? वह यह ऐस, तो ऐसा ही है कि किसी हाथ में जख्म हुआ तो उसके उसने इला, उसका इलाज करने के बजाय हाथ को ही काट कर फेंक दिया। लेकिन होता यह है कि हाथ काटने के बाद भी उसका जख्म पूरे शरीर में फैलने का खतरा रहता है। पंजाब की सीमा से यह जख्म अखिल भारत भारतीय हो चुका है और इसका अंदाज़ा तो सरकारों को बेहतर तरीके से हो चुका है, मुझे लगता है। अगर नहीं हुआ है तो आप समझिए गलत फहमी में है। चुनाव जीतना सब कुछ नहीं होता है, समझ रहे हैं आप लोग। सबको भरोसे में बनाए रखना एक बहुत बड़ी बात होती है नेता के लिए। और आप समझिए कि अगर आपको लगता है कि आप एक तरह से इतनी मानवता की बात कर रहे हैं तो आपने चुनाव की रैलियां आपको रोक देनी चाहिए थी। आपके नेताओं ने, आपने देखा है कि किस तरह से लाखों की भीड़ इकट्ठी की गई है। वहाँ आप समझिए कि कोरोना विस्फोट देखा जा रहा है, तब तो आपको मानवीय मानवीयता की इस तरह की दुहाई दे दी भी नहीं। आप भी तो कह सकते हैं केंद्र सरकार से, आपकी सरकार है, कि चलिए मानवता के आधार पर इन कानूनों को भी वापस ले लेते हैं। खैर छोड़िए इसका। एक साल से भी ज़्यादा समय तक सरकार ने इस आंदोलन की उपेक्षा की और इससे किसानों के बीच मायूसी का माहौल पनपा और आंदोलन को की केंद्रीय ऊर्जा भी बिखर गई। हरियाणा और पंजाब के कोनो कोने कोने में किसान अपनी तरी, अपने तरीके से सरकार के खिलाफ गुस्सा उतारने लगे हैं। और आपने देखा है कि हरियाणा में और पंजाब में विधायकों की क्या स्थिति बनी हुई है, मंत्रियों की क्या स्थिति बनी हुई है, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे गण, खासकर गणतंत्र दिवस समारोह की घटना के बाद से सरकार ने इस आंदोलन से पूरी तरह आंखें मूंद ली और चुनाव में मशगूल हो गई, जैसा जैसे दिल्ली की सीमा पर कुछ हो ही नहीं रहा है। बची खुची उम्मीद हरियाणा विधानसभा की अविश्वास प्रस्ताव से छीन ली है। और मैं हमेशा बोलता रहा हूँ आपसे, ये हरियाणा में आप समझिए कि विधानसभा जब में अविश्वास प्रस्ताव आया हुआ था तब भी मैंने कहा था कि ये सरकार नहीं गिरेगी, क्योंकि नेताओं के लिए कुर्सी से ज़्यादा, पद से ज़्यादा कुछ नहीं है। हमारी आपकी यानी कि आम जनता की औकात इतनी है कि वोट देने तक सीमित, उसके बाद आपको उन्हें क्या करना है ये वही जानते हैं। आप देखिए कि सिंधिया, एमपी में सिंधिया ने जनता की दुहाई देते हुए एक पार्टी से दूसरी पार्टी में गए थे। अब आप सोचिए कि कोरोना में आप देख रहे हैं कि एमपी में काफ़ी अच्छी संख्या में केस आ रहे हैं, ऑक्सीजन से कई लोग मारे जा रहे हैं, बेड की सुविधा नहीं है। अब आपको कहीं भी दूर दूर तक सिंधिया नहीं नजर आ रहे हैं।
तो आप समझ सकते हैं कि नेताओं से उम्मीद रखना मुझे लगता है अपने पैरों पर कुल्हाड़ी पर घालने जैसा ही है लगभग, आप समझिए। इसीलिए मैं कह रहा हूँ बार बार कि आप लोग अपनी सुरक्षा बनाए रखिए, क्योंकि आपके जाने से, आपके कोरोना होने से आपके परिवार को ही फर्क पड़ेगा। आपको लगता है कि आपका कितना भी खास कोई भी नेता हो, उसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जब आप सभी लोग जानते हैं कि नेता कुर्सी के लिए अपने बाप को भी नहीं छोड़ता, तो आप उसके लिए क्या हैं, ठीक है। आगे इन्होंने कहा है कि इसका नतीजा यह रहा है कि किसानों ने भी अपने विरोध और प्रदर्शन के लिए सामंती तरीका अपना लिया है और पंचायती चुनाव में भाजपा नेताओं का सामाजिक बहिष्कार शुरू हुआ है। और आप समझिए कि पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश खाप पंचायतों का काफ़ी रोल है और इनके पास काफ़ी शक्ति भी है। इसका भी डर सत्ता को सता रहा है, ठीक है। और उससे, उसके पहले ही हरियाणा के मुख्यमंत्री के हेलीकॉप्टर से लेकर उनके कैबिनेट मंत्री के कारों के काफिले पर किसान गुस्सा उतार चुके हैं और ये आप लोगों ने देखा भी होगा। हालत तो यह, यह हो गई कि हरियाणा विमुक्त घुमंतु विकास बोर्ड के वाइस चेयरमैन का विरोध करने के लिए किसानों ने उन्हें गली में दौड़ा दिया। और एक भाजपा के किसी पर आपने देखा होगा विधायक की क्या स्थिति की थी, वो भी आप लोगों ने देखा। आप समझिए कि एक लंबे समय तक अगर कोई आंदोलन कर रहा है तो गुस्सा फूटना लाजमी होता है। और आप समझिए कि मुझे बड़ा एक तरह से बड़ा अजीब लगा जब अन्ना हजारे ने कहा कि हम किसानों का सपोर्ट नहीं करेंगे। आप समझिए कि जो व्यक्ति कहता है कि सच के रास्ते पर सच की बात करता रहता है, वो भी आप समझ रहे हैं कि किस तरह की बातें करने लगा। लोकपाल में आपने देखा होगा अन्ना हजारे का नाम काफ़ी, मैंने कई बार उनका, उनकी किताब भी पढ़, उनके बारे में पढ़ा, लेकिन आप लोग एक समझ लीजिए कि एक तरह से वही आता है कि जब द्रौपदी का चीर हरण हो रहा था तो धृतराष्ट्र कुछ क्यों नहीं बोले। आप समझ रहे हैं इसका मतलब ये है कि पावर, अगर आप समझिए एक तरह से पावर जिसके पास है तो हर किसी की आवाज़ को बंद कर देता है। अभी आप देखिए संस्थाओं की, कहते हैं लोग कि संस्थाएँ अगर इतना ही सब कुछ चल रहा है, गलत चल रहा है, तो संस्थाएँ क्यों नहीं बोलती हैं? क्या इंदिरा गांधी के समय जो हुआ था संस्थाएँ तब बोलती थी कुछ? देखिए डायरेक्ट नहीं कह सकते हम लोग, लेकिन इनडायरेक्ट तरीके से संस्थाएँ सत्ता पक्ष की बात मानती हैं और उसकी तरफ झुकाई, झुक, झुकती हुई नज़र भी आती हैं। ये आप लोगों को जान लेना चाहिए। अब आप सोचिए सीबीआई किसी बीजेपी के नेता की जांच कर दे, ऐसा संभव है आपको लगता है? या आप सोचिए कि आपके क्षेत्र से कोई विधायक है, उसकी पार्टी की सत्ता है उस राज्य में, तो वहाँ का कोई पुलिस वुलिस अधिकारी उसे हाथ लगा दे, संभव है? कभी ऐसा संभव नहीं है, ठीक है। तो ये भी आप लोगों को देखना चाहिए।
जब किसानों के विरोध प्रदर्शन के मानवीय और लोकतांत्रिक तरीके को खारिज किया गया तो वे पुराने समय से चले आ रहे बहिष्कार के सामंती औजार पर आ गए। जब आधुनिक रणनीति को आधुनिक तरीकों तरीके को नजरअंदाज नजरअंदाज कर दिया जाए तो हुक्का पानी बंद कर देना जैसी सामाजिक हिंसा को भी वे जायज मानने लगे। आप समझिए, मरता क्या ना करता, समझ रहे हैं आप लोग। आज आज जब हम kisan andolan पर बात कर रहे हैं तो यह दूसरी खतरनाक लहर का समय है कि जिसके लिए कोई तैयारी नहीं की गई। आप समझिए कि आप लोग दूसरे को दोष दे रहे हैं। आप इस इन गलतियों के लिए हम लोग नेहरू या फिर गांधी को दोषी नहीं ठहरा सकते हैं, या उन पर कुछ इस तरह की गलतियों का आप समझिए कि नहीं डाल सकते हैं। आपने देखा पहली लहर में और दूसरी लहर में बीच में काफ़ी समय मिला हुआ था। आप चाहते तो हॉस्पिटलों की स्थिति बेहतर कर सकते थे, और सबने, आप सोचिए हमारे जितने भी स्वास्थ्य विभाग के डॉक्टर थे, जो भी थे, उन्होंने पहले भी सचेत कर दिया था कि दूसरी लहर आएगी। फिर भी हम लोगों ने ना तो ऑक्सीजन का कोई भंडारण किया, ना वैक्सीनेशन का कोई भंडारण किया, और ना ही हम लोगों ने स्वास्थ्य व्यवस्था पर ध्यान दिया। आज क्या स्थिति बनी हुई है, जग जाहिर है, दुनिया देख रही है। कई देशों ने आपने देखा है कि हमारे यहाँ के लोगों को जाने के लिए फ्लाइट मतलब वीजा देने से मना कर दिया। कितनी भयानक स्थिति बनी हुई है, बेड उपलब्ध नहीं हो रहे हैं, ऑक्सीजन की पूर्ति एक तरह से नहीं हो पा रही है। इसमें देखिए बुराई नहीं की जा रही है। अगर आप आंख बंद करके एक तरह से अंधभक्ति करते होंगे किसी पार्टी की, तो जरूर आप लोगों को एक तरह से क्या है कि आप लोगों को लगता होगा कि हाँ गलत कहा जा रहा है, हमारी पार्टी या हमारे नेताओं की बुराई की जा रही है। लेकिन मुझे लगता है कि अगर आप अंधभक्ति से बाहर निकलेंगे तो जरूर आप लोगों को लगेगा कि ये जो हो रहा है गलत हो रहा है, ठीक है। और देखिए लेखक की ये सभी बातें, और आप देखेंगे ऐसे समय में भीड़ वाली जगह खत्म करने की अपील सबसे जायज मांग हो सकती थी, लेकिन हरियाणा सरकार के अगुवा के सामने उसके उत्तराखंड के समक्ष समकक्ष का बयान भी तो है, जो कुंभ को लेकर दावा कर रहे हैं कि खुली जगह में कोरोना नहीं फैलता है। और आपने देखा है कुंभ में भी काफ़ी संत, जो भी साधु, जो भी लोग हैं, कोरोना पॉजिटिव पाए जा रहे हैं, ठीक है। जब आप एक तरफ नाजायज बोलेंगे तो दूसरी तरफ आपका जायज वैसे ही नैतिक रूप से संक्रमित हो चुका होता है। आज हर कोई यही कहेगा कि किसान आंदोलनकारी की सुरक्षा अहम है, लेकिन यह सद्भाव अब वह सरकार नहीं दिखा सकती जिसने हमेशा किसानों से बातचीत की मेज पर द्रोष, द्वेष और दुर्भाव ही परोसा है। और अब लोग कहते हैं कि अगर इतना ही ये सरकार गलत कर रही है तो वोट क्यों दिया जाता है उसके द्वारा। मुझे इसका ये समाधान लगता, ये, ये मतलब निष्कर्ष लगता है कि आप समझिए कि जनता के पास दूसरा कोई विकल्प नहीं है।
वो प्रधानमंत्री के बारे में किसे चुने? आपने देखा होगा कि जब सभी चोर हों तो उसमें से कम चोर जो होता है उसे चुना जाता है। दिल्ली में आप समझते हैं कि जनता के पास विकल्प था तो अच्छी तरह से जनता ने अपने विकल्प को चुना है और दिल्ली की जनता आप समझिए कि फायदे में भी है। स्वास्थ्य पर देख लीजिए स्थिति, फिर चाहे आप लोग एक तरह से मदद पर देख लीजिए कि वहाँ का मुख्यमंत्री किस तरह से जनता से जुड़ा रहता है, या स्कूलों की स्थिति देख लीजिए आप लोग, प्राइवेट स्कूलों से बेहतर रिजल्ट आ रहा है सरकारी स्कूलों का, ठीक है, और हम डूबे रहे अंधभक्ति में। और वहीं आप लोग एमपी जाइए और उत्तर प्रदेश जाइए आप लोग, वहाँ बिहार चले जाइए आप लोग, शिक्षा की स्थिति देखिए आप लोग। उसके बाद इन्होंने कहा है कि महामारी के इस दौर में किसान अपने घर जाएं, यह किसानों के साथ पूरे समाज के लिए जरूरी है। इस जायज समझ को भी रखने का अधिकार हरियाणा सरकार अपनी क्रूरता के कारण खो चुकी है। आज सरकार अपनी उसी खाई में गिरने के लिए मजबूर है जो उसने जो उसने किसानों के लिए खोदी थी। आप या आप या फिर तो हमारे साथ हैं या फिर हमारे खिलाफ हैं। हमने छत्तीसगढ़ में देखा है कि किस तरह संवाद सूत्र के जरिए माओवादियों के चंगुल से सीआरपीएफ के जवान की साकुशल रिहाई हो सकी है। इसके पहले दक्षिण भारत में वीरप्पन से लेकर एलटीटीई के आतंकवादियों के मामले में भी याद करें तो सरकार की हर पक्ष में से संवाद की एक डोर होती है। और आप सभी जानते हैं कि कोई भी कितनी भी बड़ी समस्या हो उसका समाधान बातचीत से ही निकलता है। कितने भी बड़े युद्ध हो जाए, आपने देखा है लास्ट में समझौता संधि ही होते हैं। समझ रहे हैं आप? अपने संवाद की गुंजाइश बरकरार रख रख सरकार किसी न किसी जरिए वहां तक पहुंचती थी। kisan andolan में हरियाणा सरकार से लेकर केंद्र सरकार की सबसे बड़ी खामी यह है, यही है कि उस, उसने संवाद के सूत को बचाकर रखा ही नहीं है और अपना भरोसा एक तरह से खो दिया। यह तो विश्वास या फिर अविश्वास। जनतंत्र में जिस तरह की संवाद की जरूरत होती है उसे अगर खत्म कर दिया जाए तो उसके बाद जनतांत्रिक नैतिकता के लिए कोई जगह नहीं बस जाती। लोकतांत्रिक व्यवस्था में पक्ष और विपक्ष के बीच एक नैतिकता की डोर होती है जिसमें आप देखते हैं जनतंत्र सांस लेता है। और हरियाणा सरकार मानवीयता की बात करने के पहले नैतिकता रूपी उस सांस को थोड़ी ऑक्सीजन मुहैया कराए जिस डोर को उसने शुरू ही में ही तोड़ दिया है। और यह यह सिर्फ हरियाणा नहीं पूरे देश की समस्या है। जिसे पहला मौका मिलता है वह अपनी तरफ से नैतिकता और पवित्रता की डोर सबसे पहले काटता है। आज kisan andolan व महामारी है जो कल किसी और रूप में कोई समस्या सामने आ सकती है और उसका सामना करने के लिए संवाद की डोर की जरूरत होती है। उसे सरकार अपनी अखंडता, सर्वोच्चता और अहमन्यता के जोर से काटे नहीं बल्कि उनकी जनतांत्रिक उड़ान के लिए आसमान भी है, आसमान भी है। मानवीयता और नैतिकता पर दावों, दावा करने की गुंजाइश बचाए रखने के लिए जनता की ओर से जोर आजमाइश का वक्त पर सम्मान करें, जिसे हम जनतंत्र कहते हैं, यानी कि जनता का शासन, यानी कि लोकतंत्र। और आप समझिए कि मैं पहले भी बात कर चुका हूँ कि अगर इन सभी पर अगर हमारी रैंकिंग गिरती है तो कहीं तो हम में कमी होगी, या फिर हम लोग एक तरह से अपनी गलतियों का ना माने और पलड़ा झाड़ झाड़ते रहें, अपनी गलतियों के लिए दूसरे को जिम्मेदार ठहरा दिया जाए। लेकिन कभी हमें इसका एहसास ज़रूर होता है कि हमने गलती की थी। तो ये पूरी कहानी है आपकी kisan andolan से, और आप लोग न्यूज़पेपर पढ़ते रहा करिएगा। देखिए ये हो सकता है कि आपकी परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण ना हो, लेकिन कभी आप लोग निबंध लिख रहे हो, कभी इस तरह की बातें चल रही हो, कहीं बहस कर रहे हो आप लोग। आज आप देखते हैं आजकल जिसके पास शब्द भी नहीं होते हैं वो भी बहस करने के लिए आ जाता है। तो मुझे लगता है तब आपका पल-, पल्ला भारी रहेगा एक तरह से, अगर इन न्यूज़पेपरों से आपकी क्या है न्यू बनी रहती है। ठीक है।